यूपी और उत्तराखंड की खबरों के लिए ABP Ganga को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं।
और यूपी में एक दिसंबर को होने वाले विधान परिषद चुनाव के लिए भारतीय जनता पार्टी ने विधान परिषद के लिए नौ उम्मीदवारों की घोषणा कर दी है। पार्टी ने लखनऊ खंड स्नातक के लिए अवनीश कुमार सिंह, वाराणसी खंड स्नातक के लिए केदारनाथ सिंह, आगरा खंड स्नातक मानवेंद्र प्रताप सिंह, मेरठ खंड स्नातक के लिए दिनेश गोयल, इलाहाबाद झांसी खंड स्नातक के लिए यज्ञदत्त शर्मा, लखनऊ खंड शिक्षक के लिए उमेश द्विवेदी, आगरा खंड शिक्षक दिनेश वशिष्ठ, मेरठ खंड शिक्षक के लिए श्रीचंद शर्मा और बरेली मुरादाबाद खंड शिक्षक हरि सिंह ढिल्लों को प्रत्याशी बनाया है। पार्टी ने वाराणसी खंड शिक्षक प्रत्याशी की अभी घोषणा नहीं की है। विधान परिषद चुनाव में प्रत्याशियों की घोषणा के साथ ही नामांकन का दौर भी शुरू हो चुका है। मेरठ में आज शिक्षक और स्नातक निर्वाचन क्षेत्र से एम एल सी चुनाव के सहारनपुर के रजनीश चौहान, सपा प्रत्याशी शमशाद अली और निवर्तमान एम एल सी ओम प्रकाश शर्मा और हेम सिंह पुंडीर ने नामांकन दाखिल किया। वहीं आज औरैया में भी स्नातक एम एल सी चुनाव के लिए निर्दलीय प्रत्याशी हरिकिशोर तिवारी ने अपना पर्चा दाखिल कर दिया। भदोही के भाजपा सांसद Ramesh Bind ने एक सनसनीखेज आरोप लगाते हुए कहा कि किसी ने फोन करके दस लाख रुपए की रंगदारी मांगते हुए ऐसा नहीं करने पर उन्हें और उनके बेटे को जान से मारने की धमकी दी है। जिसके बाद सांसद Ramesh Bind ने लखनऊ के आसियान थाने में एफ आई आर दर्ज कराई है। वहीं सांसद की शिकायत पर पुलिस ने उस नंबर की जांच की जिससे सांसद को धमकी भरी कॉल आई थी। फोन नंबर प्रयागराज का है, जिसकी लोकेशन फिलहाल गोवा में मिली है।
फोन आया लगभग सवा आठ बजे के करीब। फ़ोन पे अशब्द भाषा गाली गलौज दिया। फिर इसके बाद में मैंने फ़ोन काट दिया। फिर दोबारा फ़ोन आया, फिर पैसे का उन्होंने डिमांड किया। फिर इसके बाद न देने पे कहा तुम्हारे पूरे परिवार को, परिवार का मतलब कि मेरे बेटा और मुझे अपहरण करके हत्या कर देंगे। हम कहा इसको हम हम देने में देने में सक्षम नहीं हैं, मैं नहीं दे पाऊँगा। उन्होंने धमकी भी दिया। फिर मैं फ़ोन काट दिया। फिर इसके बाद में फिर आ, मैंने फिर फ़ोन आया, फिर मैंने रिसीव करके फिर काट दिया।
पंजाब की जेल में बंद बाहुबली विधायक मुख्तार और उनके परिवार की मुश्किलें हर गुजरते दिन के साथ बढ़ती जा रही हैं।
आज गाजीपुर में मुख्तार अंसारी और उनकी पत्नी और बेटे के खिलाफ कार्रवाई करते हुए जिला प्रशासन ने कुर्की की कार्रवाई की। एक करोड़ अड़तीस लाख छियानवे हजार रुपए की संपत्ति कुर्क कर दी। मुख्तार अंसारी ने सदर कोतवाली इलाके के रजदेपुरा इलाके में पत्नी अफशां और बेटे अब्बास अंसारी के नाम पर अवैध संपत्ति खरीदी थी, जिस पर एक शॉपिंग कॉम्प्लेक्स और कोचिंग सेंटर चल रहा था। गाजीपुर के डी एम ने छह नवंबर को मुख्तार अंसारी और उनके परिवार के नाम से बारह भूखंडों की कुर्की के आदेश दिए थे, जिसमें गाजीपुर में तीन जमीनें और मऊ जिले में नौ जमीनें शामिल हैं, जिसकी कुल कीमत अट्ठाईस करोड़ अट्ठावन लाख रुपए बताई जा रही है। गाजीपुर में मुख्तार की दो जमीनों को कुर्क किया जा चुका है। इस कार्रवाई के बाद मुख्तार अंसारी और उनके करीबियों की अब तक डेढ़ सौ करोड़ की संपत्ति कुर्की और ध्वस्त की जा चुकी है। पश्चिमी यूपी का कुख्यात गैंगस्टर बदन सिंह बद्दो पिछले डेढ़ साल से फरार चल रहा है, लेकिन फरारी के बावजूद मेरठ में बद्दो की संपत्ति पर आज तक कोई कार्रवाई नहीं हो पाई थी, क्योंकि बदन सिंह बद्दो की कोठी को नगर निगम की रिपोर्ट में एक नहीं बल्कि दो बार सिर्फ चार दीवारी बताया गया था, जिसके चलते हर बार बदन सिंह बद्दो की कोठी कुर्की से बच रही थी और नगर निगम ने कभी भी बदन सिंह बद्दो की कोठी का हाउस टैक्स और सीवर टैक्स भी नहीं वसूला। लेकिन अब ये मामला सामने आने के बाद बद्दो की मदद करने वाले नगर निगम के अधिकारियों पर कार्रवाई की तलवार लटक गई है।